आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
Hello student, welcome to this video of Doubtnut. यहाँ हमें क्वेश्चन दिया हुआ है from among the set of metals, जो यहाँ पे सेट ऑफ metals गिवन है that is sodium, zinc, iron, copper and silver. Select the following giving equation for the reaction. हमें सेलेक्ट करना है यहाँ पे जो नीचे क्वेश्चन दिया हुआ है और हमें इक्वेशन भी देनी है उसकी, ठीक है। One metal which is use to prepare hydrogen gas in laboratory. हमें एक मेटल का नाम बताना है जो बेसिकली hydrogen gas laboratory में प्रिपेयर करने में यूज होता है, राइट, ठीक है। तो बेसिकली यहाँ पे जो मेटल हम लोग यूज करते हैं इनमें से वो कौन सा है, zinc यूज करते हैं, ठीक है। zinc जब हम लोग H two S O four sulphuric acid के साथ रिएक्ट करवाते हैं, zinc plus sulphuric acid, right. तो जब zinc मेरा सल्फ्यूरिक एसिड के साथ रिएक्ट करता है तो ये किस चीज़ का फॉर्म करता है, zinc सल्फेट, सल्फेट और उसके साथ साथ hydrogen gas निकलता है, राइट। अब यहाँ पे हम लोग zinc क्यों यूज करते हैं ये भी समझने वाली बात है, राइट। तो अगर हम रिएक्टिविटी सीरीज की बात करें, रिएक्टिविटी सीरीज, राइट, तो रिएक्टिविटी सीरीज में हम लोग यहाँ पे बस देखते हैं कि इन metals का पोजीशन क्या है जो यहाँ पे गिवन है, ठीक है, और हाइड्रोजन के पोजीशन के रिस्पेक्टिव, ठीक है। तो सबसे पहले मेरा है सोडियम, सोडियम से कम मेरा आता है, इन इन्हीं मेटल को देखते हैं, पूरी रिएक्टिविटी सीरीज देखने की हमें ज़रूरत नहीं है, राइट। तो सोडियम से यहाँ पे नीचे zinc, zinc के बाद मेरा आता है iron, उसके बाद यहाँ पे एक हाइड्रोजन आता है, ठीक है, उसके बाद मेरा आता है copper और देन silver, ठीक है। ये मेरा है रिएक्टिविटी सीरीज का में ऑर्डर है इन एलिमेंट्स का विथ रिस्पेक्ट टू हाइड्रोजन। हम लोग हाइड्रोजन को बेस लेते हुए इनको किए हैं, ठीक है। तो बेसिकली यहाँ पे जो हाइड्रोजन के लेफ्ट साइड में है इधर वाले एलिमेंट, ठीक है, ये तो evolve hydrogen gas from acid, ठीक है, ये तो hydrogen gas एसिड से इवॉल्व करेंगे, और जो मेरे इधर वाले हैं ये does not evolve hydrogen gas from acid, ठीक है, ये एसिड से मेरे hydrogen gas इवॉल्व नहीं करेंगे, राइट, ठीक है। तो बेसिकली हम लोग यहाँ पे zinc को क्यों यूज करते हैं, सोडियम क्यों नहीं यूज करते हैं, because जो सोडियम है, सोडियम ये हाईली रिएक्टिव होता है, ठीक है, हाईली रिएक्टिव। तो हम लोग जो zinc है जिसकी मीडियम रिएक्टिविटी है, ठीक है, मीडियम रिएक्टिविटी, तो इसलिए हम लोग इसको किसमें यूज करते हैं, लैबोरेटरी में, राइट, लैबोरेटरी में, to prepare laboratory, to prepare hydrogen gas, ठीक है, hydrogen gas के लिए। यहाँ पे हम लोग बेसिकली iron भी यूज कर देते हैं, बट iron के लिए हमें हॉट वाटर चाहिए, राइट। वो iron बेसिकली बहुत स्लोली रिएक्ट करता है मेरा कोल्ड वाटर से, राइट, ठीक है। तो यहाँ पे इसका आंसर क्या हो जाएगा मेरा, zinc, ठीक है। Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।